हेलो गाईज बेलकुन टू माई यूटूब चैनल इस चैनल पर एंटीपिसे और एससी प्रिसे पेपर में जो भी जीके के मोस्ट इंपोटेंट प्रसना आये हुए उन प्रिसनों की सीरीज हमारी यूटूब चैनल पर सेट बाइस कराई जा रही है जो कि आने वाला आपके स प्रिसे पेपर हों जो भी जीके के प्रिसन बने हैं वो पका नपका repeat होंगे तब ही आप वीडियो को पूरा देखिए और जो जीके की प्रिसन है उनका screenshot ले लीजिए चलते हैं आज के पहले जीके की प्रिसन की और हमारा पहला प्रिसन है भारत के सम्मीधान के इनुसार उ भारत के राष्टपती किसी भी नियाले के जो भी उच्छ अधिकारी होते हैं उन्हें एक इस्तान से दूसरे इस्तान तरित करने के सकती भारत के राष्टपती के पास होती है ठीक है और अप्रमेंट भी भारत के राष्टपती करते हैं किसी उच्छ नियाले के नियादीज क यह भी आखी है ठीकिए गाइस ऑफसन भी इसका राइट अंसर हेगा चलते हैं हमारे अगले प्रेस्ट की और UNITAR का इन्वे से फिल फॉर्म क्या है गाइस इसका राइट अंसर होगा ऑफसन सी United Nation Institute for Training and Research जो UNITAR का फिल फॉर्म है ठीकिए गाइस ऑफसन सी इसका राइट अंसर हेगा United Nation Institute of Training and Research ठीकिए गाइस अब चलते हमारे अगले प्रेस्ट की और निम्लिखित में से किसे सेंक्चूरी लीजेंड दोहर पंदरा से सम्मानित किया गया था इसका राइट अंसर होगा इस ऑफसन ए असो कुमार को असो कुमार को सेंक्चूरी लीजेंड प्रुस्का दोहर पंदरा से सम्मानित किया गया था ठीक है ऑफसर ए इसका राइट एंसर रहेगा गाईस चलते अब हमारे अगले प्रस्ण की ओर एक एक बी एल्यू के अक्षरों को पुर्ण विश्थित करने पर यहाँ डेश की राध्धानी बन जाता है इन में से किसकी राध्धिनी बन जाती एक चरों को पुर्ण विश्थित करने से इसका राइट एंसर होगा अफगानिस्तार अगवानिस्थान की राध्धानी काबू ले ठीक है ऑफसर ए इसका राइट एंसर रहेगा चलते अब हमारे अगले प्रस्ण की ओर आई यार सी टी सी दोवारा बर्स दोहा पंद्रा में जेसल मेर जोदपूर और जेपूर होकर जाने बाली एक बिसेस सेमी लगजरी ट्रेन सुरू की गई इस ट्रेन को क्या नाम दिया गया था इसका राइट एंसर होगा इस ओफसन ए जो आई यार सी टी दोवारा दोहा पंद्रा में जेसल मेर जोदपूर और जेपूर से होकर जो एक बिसेस सेमी लगजरी ट्रेन की सुरूबात की गई थी उसका नाम डेजर्ट सर्कूर रखा गया था ठीके ओफसर ए इसका राइट एंसर होगा इस इसे याद रखिए यह आपके आना वाले जाम में रिपीट हो सकता है यह कोर्सन डेजर्ट सर्कूर इस्ट्रेन का नाम था चलते अब हमारे अगले प्रेसंग की ओर एलेक्ट्रोन की खोच इन में से किसके द्वारा की गई थी हमारा राइट एंसर होगा ओफसन सी जेजे थामसन द्वारा एलेक्ट्रोन की खोच जेजे थामसन द्वारा की गई थी ठीके गई ओफसन सी इसका राइट एंसर होगा जेजे थामसन अब चलते हमारे अगले प् भारत के समीधान की कौन सी अनुसूची भारत के राज्यों और केंदर सासित प्रिद्रसों को सूची ब्रद करती है इनमें सब कौन सी सूची है इसका राइट अंसर हो गाइस ऑफसर ए पहली अनुसूची ठीक है गाइस पहली अनुसूची भारत के समीधान की समीधान में राज्यों और केंदे सासित पिर्देसों को सूची बरत करती है आपसम मिलाती है पहली अनुसूची ठीकी कैस ओफ्सन सी इसका राइटन से रहेगा पहली अनुसूची चलते अब हमारे गाई अगले प्रसंद की ओर निम में से कौन सा उपकरण बिजली के उपकरण को बोल्टेस से अचानक होने बाले चड़ावों से बचाने हेतु बनाया गया है इन्हें से बहा कौन सा उपकरण है इसका राइटन सर होगा इस उफ़सन D Search प्रोडेक्टर Search प्रोडेक्टर विजली के उपकरून को बोलटे से अचानक बढ़ने या नीचे गिनने से बचाने हेतू इस उपकरून को बनाए गया है ठीक है option D इसका राइटन सर एगा Search प्रोडेक्टर ठीक है, option D सही है अब चलते हमारे अगले प्रेस्ण की ओर क्रांतिकार्यों की संस्ता अभीनब भारत का गठन इनके द्वारा किया गया था इन वे से किसके द्वारा अभीनब भारत का गठन किया गया था इसका राइट अंसर होगा, option C बिनायक दामुदार साबर कर इनके द्वारा अभीने भारत का गठन किया गया था ठीक है, option C इसका राइट अंसर होगा, बिनायक साबर कर द्वारा चलते हमारे गाईस अगले प्रेस्ण की ओर अक्टूबर 2.15 में 90 से अधिक देशों की 350 से अधिक महत्पून जगाओ को साइग राष्ट संग के अधिकारी नीले रंग से प्रिखासित किया गया था यह किस अफसर पर किया गया था इसका राइट अंसर होगा, option B यह साइग राष्ट की 70 बर्सगाट पर किया गया था ठीक है, option B इसका राइटन से रहेगा गाईस, यह एंटी पीसी टीर 2 का पेपर है, जो काफी महत्पून है तो इससे ध्यान से देखिए और पूरा देखिए, क्योंकि इसमें थोड़े प्रस्ण अच्छे लेबल के हैं, ठीक है, यह आरवी एंटी पीसी टीर 2 का पेपर है, हमने आरवी टीर बनके सारे पेपर करवा दिये गया है, तो हमारे वीडियो पर हमारे यूटूब चनल पर चेक कर लिजिए, लाइन से पूरे वीडियो हमने करवा दिये गये हैं, पहली टीर के, यह टीर 2 का पेपर है गाईस, चलते है अब हमारे अगले प्रस्ण की ओर, निमलिखित में से किस देश ने, दुनिया के सबसर सकती साली, GEO जासुसी उपगरे, गाउफेन 4 का प्रिक्षेपन किया है, इन में से कौन से देश ने, इसका राया टैंसर होगा, ऑफ्षन C, चीन दुआरा, चीन दुआरा, दुनिया के सबसर सकती साली, GEO जासुसी उप गया था ठीक है और संसी इसका राइट अंसर रहेगा चलते हैं अब गईस हमारे अगले प्रसंद की ओर निमने से दिल्ली के बरतमान लोकायुक इन में से कोन हैं इसका राइट अंसर होगा ओफ्सन ए नियामूर्थी रेवा खेतरपाल ठीक है गईस वट दोबीस में जो भी लोकायुक निक्त होएं दिल्ली के आप वो याद किजी क्योंकि वो आ सकते हैं आपके आने वाले एक जा भंग हो जाए तो चुनाव हो जाने चाहिए चुनाव कितने महीनों के अंतरा हो जाने चाहिए यदि कोई पंचयाद भंग हो जाए समय से पहले इसका राइट अंसर होगा ओफ्सन D भग होने की तारिक से 6 महीने के अंदर चुना हो जाने चाहिए ठीकी गाईस ओफ्सन D इसका राइट अंसर होगा अब चलते हैं हमारे अगले प्रस्न की ओर बढ़ दुवा पंदरा में सायूद राष्ट जलबायू परिवर्तन सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया था इसका राइट अंसर होगा ओफ्सन A पेरिस में ठीक है जो सायूद राष्ट जलबायू परिवर्तन दुवा पंदरा में हुआ था बहाँ पैरिस में किया गया था option A इसका राइट अंसर होगा guys और 20 में जो भी सवकदाश्ट जलबाई परिवतन हुआ है अब बुए आद रखिए वो कहां पर हुआ है ठीक है चलते हैं हमारे guys अगले प्रसंद की ओर निम में से कौन सा देश पहला carbon negative देश बना है इसका राइट अंसर होगा option C भूटान भूटान पहला carbon negative देश बना है बल्ड में पहला ठीक है option C इसका राइट अंसर रहेगा तो याद रखिए अभी तक यह पहले इस्तान पर यह carbon negative पर मामले में ठीक है option C इसका सई अंसर होगा चलते हैं अब हमारे अगले प्रस्ण की ओर बर्ष दुहाद चार में नासा ने डेस ग्रे का अध्यन करने के लिए मेसेंजर अंत्रिक्षयान प्रिछेक्पित किया था इन्वे से किस ग्रे का अध्यन करने के लिए इसका राइट अंसर होगा आफ्सन C बुद्ध ग्रे का बठ दुहाद चार में नासा ने बुद्ध ग्रे का अध्यन करने के लिए मेसेंजर अंत्रिक्षयान को प्रिछेपित किया था ठीक है ऑफ्सन C इसका राइटन से रहेगा गैस देखिए दुहाद चार का जो प्रस्ण है वो जो 2015 में आया हुआ है आध का लिए जिए क्योंकि रिपीट पक्का होई यह ठीक है इसका राइट अंसर ऑफ्सन C रहेगा बुद्ध चलते हैं हमारे अगले प्रस्ण की ओर अजन्ता गुफा के चित्र भारत में डेश के सोनी के प्रमाने इन में से किस धरम के अजन्ता गुफा में चित्र बने है इसका कहने का यह मतलब है इसका राइट अंसर होगा option C बोध धरम अजन्त गुफा जो की माराष्ट में इस्ति थे माराष्ट के उरंगाबाद जिले में उसमें बोध धरम के चित्र बने हैं ठीके option C इसका राइट अंसर होगा बोध धरम अब चलते हमारे अगले प्रसंकियों कम्पिटर में किसी फाइल का प्रकार उसके डेस से पहचाना जा सकता है किसके दुआरा कम्पिटर का कम्पिटर में किसी फाइल का आकर पहचाना जा सकता है इसका राइट अंसर होगा option D file extension के दुआरा file extension के दुआरा किसी फाइल का आकार हम ज्याद कर सकते हैं ठीक है Option 4 इसका राइट अंसर रहेगा अब चलते हैं हमारे गाइस अगले प्रिशन की ओर भागवान बुद्ध के जीवन से संबंदी चार पवित्र इस्तानों में से एक महाबोध्धी मंदीर इसका राइट अंसर होगा Option B भीयार में ठीक है भागवान बुद्ध के जीवन में जो चार पवित्र इस्तानों में से जो एक है महाबोध्धी परिशर मंदीर भाव भीयार में इस्ती थे ठीक है Option B इसका राइट अंसर रहेगा अब चलते हैं हमारे गाईस अगले प्रिश्ण की ओर अक्टूबर दो असूला में दुनिया का सबसे बड़ा समुद्री सरेक्षी छेतर MPA की स्टेट पर बनाया गया था इसका राइट अंसर होगा Option A अंटार्क्टिका में ठीक है दुनिया का सबसे बड़ा जो समुद्री सरेक्षी छेतर है जिसे MPA की नाम से जाना जाता है बहाँ अंटार्क्टिका में बनाया गया था Option A इसका राइट अंसर रहेगा चलते हो हमारे अगले प्रस्ण की ओर कितने भारती राज्य और संग्षातिस प्रदेश में समुद्री टट आते है मतलब कहने का यह मतलब है कि कितने जो भारती राज्य हैं और संग्षातिस प्रदेश हैं जो समुद्री टट के किनारे बसे हुए हैं इसका राइट अंसर होगा is Option B 9 राज्य और 5 संग सासित प्रदेश हैं जो कि समुद्र टटके किनारे पसे हुए हैं ठीके गाईस ओफशन 20 का राइटन सरोगा 9 राज्य और 5 संग सासित प्रदेश ठीके इसे याद कर लिजेगाईस क्योंगे आने वाले एक्जामे ये जरूर आ सकता है 9 राज्य और 5 संग सासित प्रदेश जो कि समुद्र टटके किनारे पसे हुए हैं अब चलते हैं गाईस हमारे अगले प्रस्म क्योंद निमलिखित के बीच समानता हैं ढूंडे मका सक्रान्ती, पॉंगा, लोडी और बेसाकी इनमें क्या समानता हैं इसका राइट अंसर ऑफसन भी है ये सभी फसल की कटाई से सम्मदित तुहार हैं मका सक्रान्ती, पॉंगा, लोडी और बेसाकी हुआ ये सारे फसल जब कटती है उसके उपलक्ष में ये तुहार मनाय जाते हैं पॉंगल तमिलनाडू में बनाय जाते हैं इस लोडी बेसाकी ये पंजाब हरियाना में बनाय जाते हैं इसे याद रखिए ठीक है ये सभी फसल कटाई के तुहार हैं अब चलते हैं हमारे अगले प्रसंद की और किस टीम ने दुहापंद्रा प्रो कुस्ति लीग का किताब जीता इसका राइट एंसर होगा ओफसन भी मुंबई गरूडा दुआरा ठीक है गैस जो कुस्ति है कबड़ी है जो इंडिया के अंतरकत खेली जा रही है और जो भी जीती है ट्रोफी तो आप वह याद कीजिए क्योंकि वह आएंगे आपके आने वाल एक्जाम है इसमें आपको पता जल जाए कि कैसे एक जामबर कॉसन सेट करता है ठीक है दुआ पंदरा में कुस्ति पुछाता तो दुआर बीस में वो आई पीए लिया किसी भी प्रिमनली के बारे में पूछ सकता है तो आप उन प्रिसनों को अच्छे से जाद कर लीजिए चलते है अब हमारे आगले प्रिसन की और दुआ पंदरा में निन में से कौन सा बेंग अपनी वेफसाइट के माद्याम से रेल टिकेट बेचने के लिए भारती रेल के साथ जुडने वाला पहला बेंग बन गया था इसका राइट अंसर होगा गाईस ओफसन बी आई सी आई सी आई सी आई बेंग जो दुआ पंदरा में वेफसाइट के माद्याम से रेल टिकेट बेचने के लिए भारती रेल के साथ जुडने वाला पहला बेंग बन गया था ठीक है ओफसन बीस का राइट असर होगा आई सी आई सी आई बेंग ठीक है गाईस चलते हैं हमारे अगले प्रसन की और गाईस जे अधिकतार कोश्चन भहीं से आ रहे हैं ठीक है गाईस चलते हैं हमारे अगले प्रसन की और आप्टिकल फाइवर किसके सिद्धान पर काम करता है इसका राइट एंसर होगा ओफसन सी पूर आंत्रिक परावरतन के आप्टिकल फाइवर पूर आंत्रिक परावरतन के पर काम करता है ठीक है ऑफसन C इसका राइट अंसर होगा टोटल इंटर्नल रिफलेक्शन ठीक है ऑफसन C इसका राइट अंसर होगा तब चलते हमारे अगले प्रेश्ण की ओर निम्न में से यादियों की धार्मी किताब इन में से कौन सी है इसका राइट अंसर होगा ओफ्टन ए तोरा ठीक है गईस जो यादियों की धार्मी कुछ तक है उसे तोरा कहते हैं ओफ्टन ए इसका राइट अंसर होगा ठीक है चलते हैं अब हमारे अगले प्रसंट की ओर किस देश ने USA को Statue of Liberty भेट में दी थी इसका राइट अंसर होगा option B France दुआरा France दुआरा USA को Statue of Liberty भेट सरूप दी गई थी ठीक है guys option B इसका राइट अंसर होगा France ने USA को दी थी अब चलते हमारे अगले प्रसंट की ओर सरवधिक ओसकर प्रसंट का जीतने वाले पुरुसर रिकार्ड में इन में से किसका नाम है जिन्होंने सरवधिक बार ओसकर जीता है इसका राइट अंसर होगा option A बोल्ड डिजनी जो की डिजनी कंपिनी के मालिक हैं जो USA में इस्तित है बोल्ड डिजनी उन्होंने सरवधिक बार ओसकर पुरुसकर जीता है ठीक है रिकार्ड इनके नाम पर है बोल्ड डिजनी ठीक है guys अब चलते हमारे अगले प्रसंट की ओर डेड मार्ग की राध्धनी इनमें से क्या है इसका राय टंसर होगा option A कोफेन हेगन डेड मार्ग की राध्धनी कोफेने घने ठीक है option A इसका correct answer होगा चलते हमारे अगले प्रसंट की ओर भारती सम्मिदान में कितने मोलिक अधिकारों का उलेखन किया गया है हमारे अगले प्रसंट की ओर अंत्रिक्ष में जाने बाले सर्वपिथम कुट्टे का इनमे से क्या नाम था इसका राय टंसर होगा option B लाइका सबसे पहले जब मानब द्वारा अंत्रिक्ष में जो भी टेस्ट किया गया था तो उस अंत्रिक्षान में एक कुट्टे को भेजा गया था ठीक है जिसका नाम लाइका था सर्वपिथम अंत्रिक्ष में जाने बाला जो जानवार है वो कुट्टा है उसका नाम लाइका रखा गया था ओफशन बी इसका राइट अंसर रहेगा चलते अब हमारे गईस अगले प्रसंग की ओर पानी के अंदर की बस्तुग का पता लगाने के लिए इन में से किस यंदर का उपियोग किया जाता है इसका राइट अंसर होगा ओफशन सी सोनार जो भी बस्तुग पानी में यह को भी वस्तुग कितनी घहरी सता पर इस्तित है ठीक है ओफशन सी सकर राइट अंसर रहेगा सोनार का उपियोग किया जाता है पॉल्यों की टेकी की खोच इन में से किसके द्वारा की गई थी इसका राइट अंसर होगा गाइस ओफशन बी जोना साल्ग द्वारा जोना साल्ग द्वारा पॉल्यों की टेकी की खोच की गई थी ठीक है ओफशन बी इसका राइट अंसर रहेगा गाइस याद रखे लिजिए क्योंकि यह रिपीट हो सकता है जोना साल्ग ने पॉल्यों प्रिस्टे में je saamand virtue ज्यान के आई हुए थे वह आपको करवा दिये गये हैं। जो करिंट फोर काया हैं इस पेपर में बोह मत किजिए। याद जो 19-20 में important서idd वो पक्के आज कीजिए क्योंकि railway SSC जो सारे एक्जामर हैं वो पक्का repeat question करते हैं ठेके गाइस तो बेटों को पूरा देखने के लिए धन्यबाद गाइस हमने SSC की भी सीरीज सेट बाइस करा रहे हैं तो हमारे YouTube लिंक पे जाकर आप वो भी देख सकते हैं ठेके गाइस यह सीरीज का सादबा भागता तो ठेंक्यू गाइस लव यू ओल और हमाई चेनल को प्लिस सब्सक्र कीजिए यह निव चेनल लगाईस सपोर्ट कीजिए अ कि अ कि अ कि अ